हेलो फ्रेंड्स, बहुत दिनों के बाद हम मिल रहे हैं और दिवाली का समय है तो आप सभी को दिवाली की ढेर ढेर सारी शुभकामनाएं आप, आपको और आपके घर वालों को। प्लीज़ सेफ रहिए, अच्छे से दिवाली खेलिए, इको फ्रेंडली दिवाली खेलने की कोशिश कीजिए और ढेर सारा प्यार बांटिए। तो आज के वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि मैं Food Photography कैसे करता हूँ। जब भी मैं किसी क्लाइंट के लिए शूट करता हूँ या फिर खुद के लिए शूट करता हूँ तो मैं कैसा पूरा सेटअप लगाता हूँ, लाइटिंग कैसे करता हूँ या फिर प्ले या फिर प्रोडक्ट की प्लेसमेंट कैसी होती है, कहाँ पे कैसे प्रॉप्स यूज़ करते हैं, ये सब आज हम देखने वाले हैं। तो जैसे कि दिवाली का सीज़न चल रहा है तो दिवाली में जो हम घर पे खाना बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, वो हम शूट करेंगे along with props and all, वो सब यूज़ करके एक थोड़ा सा एक दिवाली थीम बेस्ड ये शूट रहेगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं, इसमें सिंगल लाइट ही हम यूज़ करेंगे। मैं कैनन का EOS R use कर रहा हूँ विद 24-105 Lens. इसमें आपको मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा कि हम कौन सा background यूज़ कर रहे हैं, अ, क्या कर रहे हैं। शूट करने से पहले मैंने दिमाग में एक प्री विजुअलाइजेशन करके रखा है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है शूट करने से पहले कि मेरा शॉट कैसा दिखेगा एट the end. जैसे हम सोचते हैं अ, कोई ड्राइंग ड्राइंग निकालने से पहले कि हाँ मेरा ड्राइंग ऐसा दिखेगा, वैसे ही मैंने फ़ोटो पहले से ही सोच के रखा है कि मेरा फ़ोटो कैसे दिखने वाला है शॉट। तो मैंने मोनोक्रोमैटिक थीम यूज़ किया है जिसमें ब्राउन्स के शेड सबसे ज़्यादा है, क्योंकि हम जो घर में खाना बनाते हैं या फिर स्वीट डिशेस बनाते हैं वो मोस्टली ब्राउन कलर की रहती है। जो दिवाली के मेन आइटम्स रहते हैं वो मोस्टली ब्राउन शेड्स के रहते हैं। तो मैंने बैकग्राउंड्स, प्रॉप्स और ये सब ब्राउन कलर में यूज़ किया है। तो मोनोक्रोमैटिक शॉट है और हमने फ्लैट ले यूज़ किया है क्योंकि मुझे प्रेजेंटेशन दिखाना था कि क्या क्या अलग अलग आइटम्स है हमारे पास शूट हमारे पास खाने के लिए और उसको हम कैसा प्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने एक फ्लैट ले टॉप एंगल शूट किया है। तो ठीक है, अब हम हमारा मेन शूटिंग प्रोसेस चालू करते हैं और बढ़ते हैं हमारे टेबल की तरफ। ऑल राइट गाइस, तो ये है हमारा आज का सेटअप। यहाँ पे मैंने godox का SL150 लगाया है विथ 85 सेंटीमीटर का ऑक्टा बॉक्स। अब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ इसलिए मैंने ये कंटिन्यूस लाइट सोर्स यूज़ कर रहा हूँ, अदरवाइज मैं कौन सा भी फ्लैश लाइट यूज़ करता था या फिर आप डे लाइट में भी सेम यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे ट्राइपॉड पे मैंने मेरा Camera लगा के रखा है और टेबल पे मैंने एक ये विनाइल background यूज़ किया है, थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन कलर का टेक्सचर्स, थोड़ा सा मैंने ब्राउन कलर का जो टेक्सचर है वो यूज़ किया है। फिल्टर कॉफ़ी नाम का ये विनाइल है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो ऐसा कुछ हमारा फाइनल सेटअप दिख रहा है लाइट टर्न ऑन करने के बाद। और लाइट अगर आप देखो तो कैमरा के थोड़े साइड से आ रही है, हम फ्लैटली शूट कर रहे हैं तो ये एक साइड लाइट ही है। और अभी यहाँ पे हम लोग अलग अलग हमारे जो एलिमेंट्स है, फूड एलिमेंट्स है बाकी के, वो सब प्लेस करेंगे और हमारा शूट आगे बढ़ाएंगे। तो मिलते हैं हमारे मेन DSLR में।
और देखते हैं हमारा डीएसएलआर क्या देख रहा है अपनी आंखों से। ऑल राइट दोस्तों, तो ये हमारा फाइनल बैकड्रॉप ऐसा दिख रहा है हमारे कैमरे पे। बहुत ही बढ़िया लाइट यहाँ से आ रही है और जो टेक्सचर्स एंड ऑल background पे है वो, वो भी बहुत अच्छे से जा रहे हैं। तो बेसिकली ये फ्रेम ऐसी वर्टिकल होने वाली है। अभी वीडियो शूट करते समय ये हॉरिजॉन्टल दिखेगा, ताकि वीडियो में हॉरिजॉन्टली शूट कर रहा हूँ क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यू मिले देखने के लिए। लेकिन एंड जो हमारा फ़ोटो होगा वो वर्टिकली होने वाला है। तो अभी यहाँ पे हम एक से एक हमारे एलिमेंट्स ऐड करते जाते हैं, फूड के एलिमेंट्स या फिर बाकी के जो एलिमेंट्स हैं वो हम इस पर ऐड करते हैं। तो ये है हमारे फूड एलिमेंट्स अलग-अलग। तो ये चार चीज़ें हैं जिनका मैं आज शूट करने वाला हूँ। यहाँ पे chakli है, लाडू है, करंजी है एंड चिवड़ा है, हमारा दिवाली का फेवरेट स्नैक्स। जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे भी मैंने ब्राउन कलर के ही प्लेट्स यूज़ की है जिसमें ब्राउन रिंग है, क्योंकि एक मुझे मोनोक्रोमैटिक इफेक्ट देना है इसमें और एक थोड़ा सा मूड इफेक्ट आ जाए, इसलिए मैंने साइड लाइट भी की है। तो आज ये जो फूड एलिमेंट्स हैं हमारे, हम इस एस कर्व कॉम्पोजिशन में हम लोग शूट करने वाले हैं। तो हमें प्लेट से एक एस बनाना है यहाँ पे, तो वो हम भी बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं लड्डू रख देता हूँ यहाँ पे थोड़ा, okay, then then chakli, then chivda and then this. So अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे एक एस पैटर्न बन रहा है, यहाँ पे इस एस कंपोजिशन बोलेंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें भी चेंजेस करेंगे। ये जो दो फूड आइटम्स थे ये दोनों राउंड है और राउंड राउंड बाजू में इतना कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहा था, तो ये हमने थोड़ा सा ब्रेक किया है, इसको थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं। गाइज आपका यहाँ पे प्लेटिंग बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जैसा कि अब मैं देख पा रहा हूँ कि तो ये जो ब्लैक चीज़ें जो लगाई है ये थोड़ी सी अजीब दिख रही है फ़ोटो में, तो मैं लड्डू को घुमा देता हूँ ताकि वो ब्लैक ना दिखे। I guess किशमिश बोलते हैं उसको hindi में। सो ये एक छोटी सी ट्रिक है, जल्दी से काम हो जाता है। यहाँ पे नीचे गिर गया, इसको निकाल देते हैं। तो I guess I am good with my S curve. अब ये हमारी एक बेसिक प्लेटिंग हो चुकी है हमारी फ्रेम की। अब हम एक्सेसरीज ऐड करेंगे, स्पून्स हो गए, क्लॉथ्स हो गए, तो वो अभी हम ऐड करने वाले हैं। यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस है। एक है गोल्डन वाला, मेरा ऑल टाइम फेवरेट, फिर थोड़ा सा रस्टिक वाला भी है। हम्म, I feel golden one is looking much better. Diwali का मौसम है तो गोल्डन अच्छा दिख रहा है। Then हम थोड़े से एम्प्टी स्पेसेस लग रहे हैं, हम उसको अभी फील करते हैं। तो हम कौन सा भी एक नैपकिन वगैरह यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको क्रश करके हमने एक नैपकिन लगा दिया यहाँ पे, एक और एक लेयर का एलिमेंट ऐड कर दिया यहाँ पे। फिर दिवाली हमारी रंगों के बिना अधूरी रहती है, तो यहाँ पे मैं एक रंग की प्लेट्स रख रहा हूँ क्योंकि सारे लोग रंगोली बनाते हैं, स्पेशली औरतें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मेरा पैटर्न फ्रेम का ब्रेक करने के लिए स्क्वायर प्लेट्स यूज़ किए हैं हमारे रंगोली के लिए, ताकि हमारा सब most of the thing circular है तो एक थोड़ा सा अलग दिख जाए इसमें। ये जो शेडोज़ आ रही है साइड के लाइट से बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही है और उसी के वजह से हमें डायमेंशंस और डेप्थ मिल रही है। मेरे पास दो दिए भी है, तो हम ओके यहाँ पे एक दिया प्लेस कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। और एक दिया यहाँ पे आ सकता है। ओके गाइज, आप जब भी कभी दिया प्लेस करोगे तो सबसे पहले याद रखना कि उसको खाली रखना है। जैसे मैंने इसको खाली रखा है, इसमें तेल नहीं डाला है, तो आपको मूव करने में उसको आपको मूव करने में उतना ही इजी जाएगा। इसको थोड़ा सा एक प्रॉपर पैटर्न दे देते हैं। बस अभी मुझे लग रहा है फ्रेम बहुत ही अच्छे से सेट है हमारा। इसमें बस हमें थोड़ा सा एक और मुझे लग रहा है कि फ्रेशनेस चाहिए कुछ तो, तो इसलिए मेरे पास फ्लावर्स है, जन पीले, तो मेरे पास फ्लावर्स है, मैं वो यूज़ करूँगा फ्लावर्स यहाँ पे। तो बहुत सारे फ्लावर्स हैं मेरे पास। यस, अब लग रहा है ये दिवाली का शॉट बहुत ही बढ़िया, फ्रेश एकदम। देखिए जैसे हम लोग ने फ्लावर्स यूज़ किए इसमें एक फ्रेशनेस आ गई। ओके, ये वाइट फ्लावर्स भी बहुत सुंदर दिख रहे हैं फ्रेम में। एक मेरे ख्याल से मैं यहाँ पे रख दूंगा, ब्यूटीफुल। तो जल्दी से जान लेते हैं हम लोगों ने क्या किया था ये सेटअप में। सबसे पहले हम लोग ने background यूज़ किया, फिर तो उसके ऊपर हमने एस पैटर्न में हमारे प्लेट्स रखे। Then हमने उसको थोड़ा रीअरेंज किया कि कौन से पैटर्न्स ऑन और अच्छे से जा पा रहे हैं। फिर हमने एक्सेसरीज ऐड करना चालू कर दिया, जैसे कि ये स्पून्स हो गए, ये क्लोथ हो गया, then rangoli add कर दी, दिए ऐड कर दिया, और एंड में थोड़ा सा फ्रेशनेस लाने के लिए मैंने फ्लावर्स ऐड कर दिया। तो ये हमारा प्रॉपर एक शॉट रेडी हो गया है। और हमारे जो लाइटिंग है वो साइड लाइटिंग है, तो लाइट हमारी यहाँ से फ्रेम में आ रही है। तो यहाँ पे आप अच्छे से शैडोज़ देख पा रहे हो, सॉफ्ट शैडोज़ है क्योंकि हमने सॉफ्ट एक ऑक्टाबॉक्स यूज़ किया है बड़ा वाला 85 सेंटीमीटर का। अगर आपके पास ऑक्टाबॉक्स नहीं है तो आप कुछ भी चुनरी हो गई, सफ़ेद कपड़ा हो गया, वो आप यूज़ कर सकते हो ताकि सॉफ्ट लाइट आ जाए। तो इस प्रकार से हमने ये पूरा हमारा सेटअप कर दिया है। तो अभी हम शूट करते हैं हमारा फाइनल शॉट, जिसमें मैं तेल डालूंगा, दियो को जलाऊंगा और शूट करूंगा। तो साइड एंगल से ऐसा कुछ दिख रहा है हमें। ये सब हमने सेटअप अभी किया था। ये हमारा लाइट सोर्स है जिससे हमारी फ्रेम को लाइट मिल रही है, और ये कैमरा है हमारा, और यहाँ पे हमारा हमारा फ्रेम प्रॉपर सेट है, ऑल गुड टू गो। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत सीखने को मिला रहेगा। अगर आपके पास भी कोई कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हो तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, ताकि मैं मेरे नेक्स्ट शूट में यूज़ करूँ या फिर नए वीडियो में मैं डाल सकूँ। अगर आपकी कोई टिप्पणी रहेगी या फिर कोई सजेशन रहेगा तो you are most welcome to let me know. Please Diwali पे लाइक कर दीजिए और thank you so much for watching. Please subscribe to this channel. अभी मैं थोड़े रेगुलर वीडियोस डालना, अपलोड करना स्टार्ट करूँगा, क्योंकि अभी मेरा लाइटिंग एंड सबका सेटअप धीरे धीरे जो कंप्लीट होने को आ रहा है, तो वो जैसे ही कंप्लीट होता जाएगा मैं रेगुलर वीडियोस डालने की पूरी तरह से कोशिश करूँगा। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो या डाउट हो या फिर कुछ भी बताना हो या फिर पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर सकते हैं और मुझे वहाँ पे मैसेज भेज सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा आईडी है KK_Fotography, ये मेरा इंस्टा आईडी है, यहाँ पे आप प्लीज़ जाके फॉलो कीजिए और आपकी जो कुछ आपको डाउट्स रहेंगे या फिर आपके कुछ सवाल रहेंगे आप मुझे आस वहाँ पे पूछ सकते हैं। वहाँ पे मैं most of the time available रहता हूँ। Thank you so much and once again wishing you very very happy Diwali to all of you. Bye bye.